ओम शांति। 27 फरवरी 2024 की साकार मुरली सुनते हैं। आज की मुरली है ज्ञान मंथन के द्वारा सदा हर्षित रहना और शिव बाबा की कमाल और अपरम अपार महिमा, साथ ही आत्माभिमानी स्थिति को नेचुरल बनाने की विधि, साइंस और साइलेंस के बल का कॉन्ट्रास्ट, ईश्वरीय सेवा की प्रेरणाएं और महान आत्मा बनने के लिए एक महामंत्र। प्यारे बाबा के महावाक्यों को जीवन में उतार पाएं, इसके लिए चलें, पहले चलते हैं अंतर जगत की यात्रा की ओर। भीतर ज्योति जगती देखें। मैं ज्योति बिंदु आत्मा सुंदर प्रकाश की किरणें चारों ओर बिखेर रही हूँ। मैं आत्मा इस देह के आवरण को ओढ़े हुए हूँ। ये नाशवान है, बदल जाता है। मैं इसके अंदर जगमगाता सितारा अपने घर और अपने परम पिता को याद करता हूँ। दूर चांद सितारों से पार का देश परम धाम देखता हूँ, जहाँ मुझ आत्मा के पिता ज्योति बिंदु स्वरूप परमात्मा शिव निवास करते हैं। अनंत शक्तियों की किरणें उनकी दूर तक फैली रहती हैं। वर्तमान समय उस सृष्टि पर स्वयं पधारे हैं प्रजापिता ब्रह्मा के तन में, और उनके मुखारविंद से ईश्वरीय वाणी उच्चारण करते हैं। आज शिव बाबा बोले, मीठे बच्चे, सदा बाप की याद का चिंतन और ज्ञान का विचार सागर मंथन करो तो नई नई पॉइंट्स निकलती रहेंगी, खुशी में रहेंगे।
तो जितना बाबा को याद करना है उतना ज्ञान का चिंतन भी करना है। ज्ञान का चिंतन मंथन जब करते हैं तो उसमें से अपने पर्सनल आंसर्स मिलते हैं। अपने जीवनचर्या पर हम ज्ञान को रिलेट कर पाते हैं, ज्ञान को पर्सनलाइज कर पाते हैं। इसलिए याद के साथ ज्ञान का मंथन भी करें, ज्ञान की शक्ति जीवन में यूज करें तो खुशी बढ़ती जाएगी। फिर सुनते हैं इस ड्रामा में शिव बाबा की बड़ी कमाल की बात। ड्रामा में सबसे बड़ी कमाल शिव बाबा की है, हम जानते हैं, क्योंकि वह हमें सेकंड में पावन परी ज़्यादा बना देते हैं। ऐसी पढ़ाई पढ़ाते हैं जिससे हम मनुष्य से देवता बन जाते हैं। दुनिया में ऐसी पढ़ाई पढ़ाने वाला सिवाय शिव बाबा के और कोई हो नहीं सकता। साथ ही बाबा हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र दे अंधियारे से रोशनी में ले आते हैं, दुनिया की ठोकरें खाने से बचा देते हैं। ये काम बाबा का ही है, इसलिए उन जैसी कमाल और वंडरफुल कार्य कोई नहीं कर सकता। तो ऐसी अपरम अपार महिमा है प्यारे शिव बाबा की। सेकंड में चेंज करते हैं, हमें इम्प्योरेस्ट से प्योरेस्ट की तरफ ले जाते हैं। उसके लिए समझ की तीसरी आंख दे देते हैं। ये समझ हमें गलतियों की ठोकरें खाने से बचा देती है। फिर आज प्यारे बाबा हमें आत्माभिमानी स्थिति को नेचुरल बनाने के लिए कह रहे हैं, बच्चे तुम्हें पक्की आदत पड़ जानी चाहिए कि हम आत्मा हैं। बाप हम आत्माओं को सुनाते हैं। ये बात बुद्धि से समझ कर फिर एक्ट में आना है। बाकी धंधा आज तो करना ही है। समझो तुम्हें कोई बुलाएगा तो ज़रूर नाम से बुलाएंगे, नाम रूप है तब तो बोल सकते हैं, परंतु सिर्फ अंदर में ये पक्का करना है हम आत्मा हैं।
बाहर को रूप नहीं बदलना है। बाहर से तो ऐसे नहीं बुलाएंगे ना ये आत्मा आओ, वो तो अलग-अलग हैं तो किस किस को आत्मा बोलेंगे। लेकिन बाहर से नाम जैसी पहचान है वैसा रखते हुए अंदर की स्मृति परिवर्तन करनी है कि मैं आत्मा हूँ, बाबा मुझे आत्माओं से बात करते हैं, मैं आत्मा सामने वाली आत्मा से बात करती हूँ। अब सुनते हैं हम बाबा की महिमा और उनके दिव्य कर्तव्य। बाबा कहते हैं तुम जानते हो कि चाहे अल्लाह कहो, परमात्मा कहो, वो ज्ञान सागर है, सबका सदगति दाता बाप है। वह स्वयं हमको अलफ और बे समझा रहे हैं। अलफ कहते अल्लाह, बे बादशाही को भी कहते हैं, बे बच्चे को भी कहते हैं। तो हम अल्लाह की संतान हैं, इसकी गुह्यता बाबा हमें समझा रहे हैं, जिससे हम इतना इम्प्रूव करते हैं जो मनुष्य से देवता बन जाते हैं। तो वही हमारा सुप्रीम टीचर भी है, गुरु भी वह और बाप भी वही है। है वो भी आत्मा, परंतु सदैव अशरीरी है। हम भी आत्मा है पर शरीर में आते हैं, खेल खेलते हैं, वो सदा अशरीरी रहते हैं। उस आत्मा में ही ज्ञान के संस्कार है, वह समर्थ हैं, सब कुछ कर सकते हैं। वही प्यार का सागर, ज्ञान का सागर है। तो बाप समझाते हैं, बच्चे तुम विचार करो कि क्या ये कोई मनुष्य की महिमा हो सकती है? ज्ञान सागर, प्यार का सागर, सिवाय निराकार परम पिता परमात्मा के कोई आत्मा की ये महिमा नहीं हो सकती। महिमा सारी निराकार की ही है। अगर साकार में किसी की महिमा है तो उन्हों को भी ऐसा लायक निराकार बाप ने ही बनाया है। बाकी कोई भी मनुष्य किसी की सदगति कर नहीं सकते, क्योंकि ड्रामानुसार सब मनुष्य आत्माओं को सतो रजो तमो में आना ही है, यानी प्योर टू इम्प्योर बनना ही है। उनका तो ये निश्चित है। इसलिए जो इन सतो रजो तमो के प्रभाव से सदा परे है, वो निराकार शिव परमात्मा ही आकर हमें पतित से पावन बनाते हैं।
और इस समय हमें पढ़ा रहे हैं क्योंकि वो ज्ञान सागर है। और इस पढ़ाई के लिए कहते हैं, दुनिया में पढ़ाने वाले देहधारी टीचर होते हैं, यहाँ तुमको पढ़ाने वाला स्वयं निराकार बाप है। वो कह रहे हैं, मैं तुमको ब्रह्मा के मुख द्वारा गीता सुनाकर पद्मा पदम पति बनाता हूँ, विश्व का मालिक बनाता हूँ। यही सर्वशास्त्रमयी शिरोमणि गीता है जिसे सुनकर तुम देवता बन रहे हो। यही सच्ची आकाशवाणी भी है जो मैं ऊपर से आकर इस ब्रह्मा मुख द्वारा सुनाता हूँ। इसलिए इस ब्रह्मा मुख को गौ मुख भी कह सकते हैं। इसके द्वारा वाणी निकलती है। मैं इनके साधारण तन में आता हूँ तब ये भाग्यशाली रथ बन जाता है। इनको नशा रहता है कि हम ये पुराना शरीर छोड़ूंगा, हम नारायण बनूंगा। ये नशा पढ़ाई का लक्ष्य है जो इनको याद रहता है। वैसे तुम भी फॉलो फादर करो, तुमको भी इस सेम ऑब्जेक्ट का नशा रखना है कि हम भी नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी पद तक की ऊंची मंजिल को प्राप्त करेंगे। फिर बाबा हमें कुछ स्मृतियां दिला रहे हैं कि हे बच्चे, तुम कितने बेसमझ बन गए थे। अभी मैंने तुमको ज्ञान का तीसरा नेत्र दे समझदार बनाया है। तुम्हें ये कभी भूलना नहीं चाहिए कि हम अभी बाबा के साथ हैं। बाबा आया हुआ है हमको मनुष्य से देवता बनाने। अब हमको पुरानी दुनिया का हिसाब चुकतू कर पवित्र बन वापस शांति धाम जाना है। ये वो बातें हैं जो हमारे अंदर घूमती रहनी चाहिए, स्मृतियाँ स्थिर हो जानी चाहिए। हमें शांति धाम जाकर फिर लौट आना है नई दुनिया में राज्य करने के लिए। हम ही पहले पहले जाते हैं, फिर पहले पहले आते हैं। हम जब सदगति में रहते हैं तो बाकी सब आत्माएं मूल वतन में रहती हैं। ये मुख्य स्मृतियाँ हमें रिवाइज करते रहना है।
फिर बाबा हमें आज कुछ गुण धारण करने और कुछ अवगुण छोड़ने की बात कह रहे हैं कि बच्चे, बेहद का बाप तुम्हें बेहद का वर्षा देने आए हैं, जिससे तुम इक्कीस जन्म के लिए सुख शांति पाते हो। इसलिए अपनी अवस्था बहुत धैर्यवत बनानी है। धैर्य का गुण धारण करना है, किसी भी बात में अहंकार नहीं दिखाना है, क्योंकि अहंकार गिरा देता है। कोई भी हठ नहीं करना है, ये भी देह अभिमान है। तुम्हें तो देवताओं जैसा बहुत मीठा बनना है। देखो देवताएं कितने मीठे हैं, सबको उनकी कशिश होती है। तो देवताओं जैसा मीठा बनना है, धैर्यवत बनना है, हठ नहीं करना है, देह अभिमान में आकर अपना अहंकार नहीं दिखाना है, अटेंशन रखना है। ईश्वरीय सेवा का शौक रखने के लिए बाबा कह रहे हैं, मैं तुमको वंडरफुल बातें सुनाता हूँ, तो तुम्हें क्या करना है? तुम्हें सुनकर धारण कर फिर दूसरों को सुनानी है। सदा इस स्मृति से सेवा पर तत्पर रहो कि हम भगवान के बच्चे भी हैं तो सर्वेंट भी हैं। भल घर में गीता पाठशाला खोलो। बहुत ऐसे हैं जो कहते हैं हम तो नहीं उठाते, यानी ज्ञान धारण नहीं कर पाते, दूसरों के लिए जगह देते हैं। तो बाबा कहते हैं ये भी अच्छा है, तुम्हें सर्विस की नई नई युक्तियां निकालनी चाहिए, रत्न निकालने की मेहनत करनी चाहिए। इसके लिए तुम विचार सागर मंथन करके लिखो, फिर पढ़ो क्या क्या मिस हुआ। तो सेवा के कई तरीके हैं, ज्ञान धारण करके सुनाना, चाहे घर में स्थान देना, चाहे ज्ञान मंथन करके लिखना, फिर उसको रिवाइज करना। पर याद रखना हम बाबा के बच्चे भी हैं, सेवक भी हैं। अब सुनते हैं साइंस बल और साइलेंस के बल का कॉन्ट्रास्ट। तो बाबा समझाते हैं ये होलीएस्ट ऑफ होली क्लास है, यहाँ बहुत साइलेंस होनी चाहिए। तुमको शांति में रहे बहुत प्यार से बाप को याद करना है, क्योंकि साइलेंस के बल से ही तुम विश्व की बादशाही लेते हो, विश्व में शांति स्थापन करते हो।
दुनिया में तो मनुष्य जो इतने बॉम्ब्स बनाते हैं उससे विनाश ही होता है, उससे तो विश्व में शांति स्थापन हो ना सके। तो उसके लिए चाहिए प्यार से बाबा को याद करना, शांत रहना, साइलेंस का बल जमा करना। अब लेते हैं हम बाबा से आज का वरदान। महसूस करते हैं बाबा को अपने सतगुरु के रूप में। वह सर्वशक्तिमान है, पतित पावन है, दया सिंधु है, अपनी शक्ति दे हमारा बेड़ा पार करते हैं। उनका वरदानी हाथ मेरे सिर पर है, उनका वरदान मिल रहा है। बच्चे मन मना भव के साथ मध्याजी भव के मंत्र स्वरूप में स्थित रहने वाले महानात्मा भव। महान आत्मा बनने का गुर सिखा रहे बाबा। आप बच्चों को मन मना भव के साथ मध्याजी भव का भी वरदान है। मन मना भव है मन एक में लगाना, और मध्याजी भव है सतयुग स्वर्ग की दुनिया को भी याद करना। तो अपना स्वर्ग का स्वरूप स्मृति में रहे, इसको कहते हैं मध्याजी भव। जो अपने श्रेष्ठ प्राप्तियों के नशे में रहते हैं वही मध्याजी भव के मंत्र स्वरूप में स्थित रह सकते हैं। जो मध्याजी भव हैं वह मन मना भव तो होंगे ही। ऐसे बच्चों के हर संकल्प, हर बोल और हर कर्म महान हो जाते हैं। स्मृति स्वरूप बनना माना महान आत्मा बनना। तो हमें बाबा की याद के साथ साथ अपने स्वर्ग के स्वरूप की प्राप्ति की भी याद में रहना है, ताकि वो गुण हमारे कर्मों में आते जाएं। स्लोगन, खुशी आपका स्पेशल खजाना है, इस खजाने को कभी नहीं छोड़ना। अंडरलाइन, खुशी के खजाने को कभी छोड़ना नहीं है। आज की मुरली से होमवर्क लेना कि सदा हर्षित रहने के लिए विचार सागर मंथन करना। मुरली से कोई ना कोई पॉइंट लेकर उसको अंदर घोटते रहना, चर्निंग में जाना और उसको पर्सनलाइज करना, ताकि खुशी बढ़ती रहे। और ऊंच पद पाने के लिए अवस्था बहुत धैर्यवत बनानी है, किसी बात में अहंकार नहीं दिखाना है, देवताओं जैसा मीठा बनना है, और याद रहे सेवा के लिए कि हम भगवान के बच्चे भी हैं, सर्वेंट भी हैं। और महान आत्मा बनने के लिए भविष्य स्वरूप के नशे में रहना है और पक्का करना, कुछ भी हो जाए खुशी कभी नहीं छोड़नी है। बाबा की पवित्र शांत सुखदाई किरणों को अपने अंदर समाते, अपने अंदर एक दिव्य तेज भरते जाना है। ओम शांति।